नमस्कार फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम देखेंगे ब्रेक टाइग के बारे में जो ब्रेक टाइग है यह एस्टेमल में बहुत कम यूज होता है तो आईए चलिए करते हैं स्टार्ट इसके लिए आप अपने कोई जो पहले प्रजेक्ट बनाया था जो पहले आप अ एस प्रस ओपन कर लेता हूं तो नियू शीट बना लेता हूं है स्टार्टिंग से स्टार्टिंग के टाइग आपको बता दिये थे तो हम जल्दी से लिख लेते हैं उनको html, html close, body close, title this is here, title को close कर दीजिए चलिए अब हम यहाँ पर paragraph देख लेते हैं कोई चलिएजी अब आपने paragraph लिख दिया है इसको आप सेव कर लीजे पहले और प्लीज इस बात का ध्यान रखिए आप एक ही folder में सारा काम करें इदेदर फाइल्स को सेव मत करें आप बाद में पजल हो जाएंगे और जो name आप रखेंगे जिस चीज के बारे में आप सीख रहे हैं तो प्लीज आप उसी से related name रखें ताकि आप in future अगर आपको कोई problem होती है तो आप उस sheet को open करके देख सकते हो तो suppose मैं आज break tag के बारे में कर रहा हूँ तो यहाँ पर हम लिख सकते है break break tag dot html html tag लगाना ना भूले save कर दीजिए इसको आप open कर लीजिए या फिर आप इसको यहाँ से भी run कर सकते हैं यह देखिए run में जाकर launch in firefox ie chrome safari जिसमें भी आप करना चाहते हैं तो हम firefox में इसको open कर लेते हैं अभी यह लिजिए हो गया open hi my name is man singh अब इसमें break tag कर क्या function है चलिए यहाँ देखते हैं दूसरा paragraph लिख लेते हैं i am from shindigad इसको save कर लिजिए यहाँ जाकर refresh कर लिजिए अब देखिए जैसे ही हमने एक paragraph लिखा और close किया उसके बाद हमने दूसरा paragraph लिखा और उसको close किया जब यहाँ से हमने paragraph start किया और यहाँ पर close किया उसके बाद जब हमने दूसरा paragraph start किया तो उसने automatically यहाँ पर break दे दिया यह देखिए जैसे हमने paragraph को close किया वो जो दूसरा paragraph होगा वो automatically नीचे से start होगा तो यह तो by default automatically break लग गया अगर मैं इसको एक ही लाइन में लिख देता हूँ सुपोज मैंने इसको यहां से कट करके एक ही लाइन में लिख दिया Hi, my name is Maan Singh I am from Chandigarh अब देखिए इसको save कर लेते हैं और इसको यहां reach लेते हैं यह देखिए अब यह एक लाइन में आ रहा है अब इसको नीचे लेकर आने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा तो इस condition में मेरे को लगाना पड़ेगा break tag चलिए हम यहां पर लगा रहते हैं break tag BR यह इसका tag है और एक बात का ध्यान रखिए जो break tag है यह सिफ open होगा यह close नहीं होगा ठीके जी HTML में दो चर ऐसे tag हैं जो open होते हैं बट वो close नहीं होते हैं और यह ज्यादा नहीं है यह बहुत ही थोड़े हैं जैसे BR हो गया break HR हो गया horizontal row यह मैं आपको next studio में बताता जाऊंगा चलिए जी अभी हम इसको checker लिखते हैं save यहां कर अब इसको refresh कीजिए यह दखिए जैसे पहले हमने किया था paragraph के थरू वो automatically नीचे आगे था अब यह हमने किया break tag के साथ यह दखिए next line में आगया इस तरह अगर आप कुछ और लिखना चाहते हैं कुछ और paragraph लिखना चाहते हो तो इसके आगया break tag के दे देजिए वो नीचे आ जाएगा ठीके जी तो यह बहुत ही simple है और इसमें आपको यह tag close नहीं करना होता है इस बात का ध्यान रखिया है कई वार हम क्या करते हैं यहां पर आप BR close कर देते हैं तो यह गलत है ऐसे नहीं करना हमने यह सिर्फ open होगा यह tag close नहीं होगा ठीक है तो प्लीज आप वीडियो को देखते रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्यूंकि मैं daily आपको ऐसी वीडियोज अपलोड करता रहांगा और जो आपके यूज में आती रहेंगे थैंकियो